बीबी जी, वो ना एक मसला हो गया जी।
जी।
मेरा छोटा बच्चा है ना जी, वो दो दिन से बुखार में तड़प रहा है जी, और मैं कुछ भी नहीं कर सकती, मेरे पास पैसे नहीं है जी। और वो मेरा घर वाला है ना जी, उसकी नौकरी भी चली गई है जी।
तो आपने ये मुझे पहले क्यों नहीं बताया?
क्या बताऊं जी, आप पहले ही इतनी दुखी हैं, कुछ बताने की हिम्मत ही नहीं होती जी। आपकी परेशानी देख के आपको और परेशान नहीं कर सकती जी।
फिर मैं इतनी कमज़ोर नहीं हुई कि आपकी मदद ना कर सकूं। आप फिक्र ना करें, मैं कुछ करती हूँ।
क्या हुआ? सब खैरियत है? आप रो क्यों नहीं है?
um, वो इनके शौहर की मुलाजमत नहीं है और इनका बच्चा भी बीमार है, कुछ मदद चाहिए।
पहले बताती ना आप। काम कीजिए, ये ये सब रख लीजिए, काम आ जाएंगे आपके।
बहुत मेहरबानी साहब जी,
और इनके शौहर की मुलाजमत का भी अगर आप कुछ करते हैं।
तो आप कल उनसे कहिएगा कि मेरे पास आ जाएं, उनकी मजदूरी भी लग जाएगी।
बड़ी मेहरबानी साहब जी।
अच्छा, और ऐसा करो कि अब तुम घर जाओ, बच्चा बीमार है ना, याद कर रहा होगा, काम शाम मैं कर लूंगी।
नहीं जी, बड़ी बीबी जी गुस्सा होंगी जी।
आप बेफिक्र हो जाएं, उन्हें नहीं पता चलेगा, तसल्ली से जाए।
जाएं आप,
ठीक है बीबी जी, बड़ी मेहरबानी।
खुदा हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़ बीबी जी।
हाफिज़।
मदद कर दूं आपकी?
नहीं नहीं, आपका बहुत शुक्रिया। मैं तो सिर्फ तसल्ली दे सकती थी, लेकिन आपने मेरी बात का मान रख लिया।
कैसी बातें कर रही हैं आप अदन जी? शुक्रिया किस बात का भाई? आपकी बात तो माननी थी मैंने। भाई दोहरा रिश्ता है हमारा, आपकी बात का मान रखना मेरा फर्ज है। शुक्रिया अदा मत कीजिए, बल्कि लाएं लाएं मैं काट देता हूँ।
नहीं नहीं, मैं कर लूंगी, मैं कर लूंगी।
अरे दीजिए, क्या हो गया आपको? आप शफक, अच्छा हुआ तुम आ गई। भाई थोड़ा सा वक्त हमारे साथ भी गुजार लिया करो, अदन जी के साथ बैठा करो, फायदा नहीं होगा ना तो नुकसान भी नहीं होगा तुम्हारा।
मेरे बैठने की क्या ज़रूरत है उर्फी, तुम बैठते हो ना, टाइम भी गुजारते हो, फ़ायदा भी उठाते हो, काफ़ी है।
क्या हो गया तुम्हें, क्यों ऐसी बातें कर रही हो? एक ही घर में रहते हुए हम सबकी आपस में इतनी दूरियां नहीं होनी चाहिए।
तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे ये दूरियां मेरी वजह से बढ़ी हैं।
तुम्हारी वजह से नहीं भी बढ़ी तो भी कदम तो बढ़ा सकती हो ना, दूरियां खत्म होती हैं।
उर्फी, यहाँ पे और वक्त गुजारना है या चलें?
अच्छा एक कप चाय तो पिला दो।
um, आप लोग चले, मैं चाय ले आती हूँ।
बस इजाजत मिल गई, अब चलें।